दोस्तों, जब भी आप किसी को कोई सामान बेचते हैं या फिर आप किसी को कोई पैसा उधार देते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, डिटेल में जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। नमस्कार, मैं डॉक्टर राजेश लोधी और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो चेक से संबंधित वे बातें हैं जो कि आपको कोई भी एडवोकेट फ्री में नहीं बताता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को स्किप मत करिएगा और डिटेल में जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। दोस्तों, हम में से बहुत सारे लोगों का जो है पैसा किसी को दे रहे हैं या फिर किसी से पैसा ले रहे हैं या फिर कोई सामान जो है आप किसी व्यक्ति को बेचते हैं, ऐसी स्थिति में वह आपको चेक दे देता है। तो उस चेक को लेते समय भी बहुत सारी सावधानियां जो है रखनी होती हैं ताकि आपका जो है केस आप ठीक से लगा सकें। अब लोगों को जानकारी नहीं होती है, इस कारण से जो है उनका चेक लेने के बाद भी वो केस हार जाते हैं। तो आज की वीडियो में बताने वाले हैं चेक से संबंधित वे महत्वपूर्ण बातें जिसको जानना हर भारतीय को आवश्यक है। तो सबसे पहले मान लीजिए जब भी आपने कोई सामान किसी व्यक्ति को बेचा है या फिर आपने कोई पैसा उधार दिया है, उसके बदले में आप उस व्यक्ति से चेक ले सकते हैं और चेक ले रहे हैं तो चेक के साथ में एक एग्रीमेंट भी आप बनवा सकते हैं। मान लीजिए आपने किसी व्यक्ति को कोई पैसा उधार दिया है, अब ऐसी स्थिति में आप उसका एक एग्रीमेंट बना सकते हैं, उधारी नामा बनवाएं जिसमें कि सारी बातों का जिक्र कर सकते हैं कि ये पैसा मैंने इस व्यक्ति को इतने समय के लिए उधार दिया है और उसके इस काम के लिए उधार दिया है। साथ में उस व्यक्ति ने मुझे एक सिक्योरिटी के तौर पर एक चेक दिया है जिसका कि चेक क्रमांक इतना है, डेट इतनी है और ये इस बैंक का चेक है। सारा डिटेल आप उस एग्रीमेंट में कर सकते हैं और जो है एग्रीमेंट होने से केस जो है आपका काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर हो सकता है कि आपको उस चेक को बाउंस करवाने की या बैंक में डालने की नौबत ही ना आए, वह व्यक्ति आपका तय समय में पैसा वापस कर दे। लेकिन अगर वह व्यक्ति तय समय में पैसा वापस नहीं करता है तो आप जो है उस चेक को बाउंस करवा सकते हैं। अब यहाँ पर एक बात और जानना जरूरी है कि दोस्तों जो चेक होता है उस पर जो हम डेट लिखते हैं उस डेट से वह तीन महीने तक ही वैलिड होता है। मतलब कि आप जो है तीन महीने के अंदर अंदर उस चेक को बैंक में बाउंस करवा लें। अगर आपने चेक ले लिया है, लेकर रख लिया है, उस पर डेट डली है, उस डेट से तीन महीने का समय निकल जाता है तो आप cheque bounce case आप नहीं लगा पाएंगे। आप जो है सिविल केस उस पर लगा सकते हैं और सिविल केस में जो है काफ़ी ज़्यादा समय और फीस जो है लगने वाली है। तो सबसे आसान तरीका यही है कि चेक की जो डेट है उससे तीन महीने के अंदर ही आप उसको बाउंस करवाएं और कोर्ट में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के सेक्शन 138 के तहत जो है कोर्ट में केस लगवा दें।
अब दोस्तों दूसरी बात यहाँ पर बताना चाहेंगे, जब भी आप किसी व्यक्ति से चेक ले रहे हैं तो उसी की हैंडराइटिंग उसको अकाउंट पे करवाएं। कोने से दो लाइन खींचकर अकाउंट पे उस पर लिखवाएं और साथ में उसी व्यक्ति की हैंडराइटिंग में उस चेक को फिल करवाएं। लोग गलती कहाँ पर करते हैं ये भी आपको बता दे रहे हैं। लगभग डेढ़ सौ से दो सौ मुकदमे ऐसे हैं हमारे पास जिनमें कि लोगों ने किसी व्यक्ति को पैसा उधार दिया या फिर कोई सामान उधार दिया और उसके बदले में उन्होंने उनसे ब्लैंक चेक पर साइन करवाकर उस व्यक्ति के और चेक ले लिया। अब जब वह व्यक्ति पेमेंट नहीं कर रहा है, ऐसी स्थिति में उन्होंने अपनी ही हैंडराइटिंग में जो है उस चेक को फिल करवाया, उसमें अमाउंट लिखवाया, उसी अंकों और शब्दों में अमाउंट लिख दिया और जो है डेट डालकर अकाउंट पे कर कर अपने हाथ से ही उस चेक को बाउंस करवा लिया। अब दोस्तों यहाँ पर चेक जो है बाउंस हो गया और बाउंस होने के बाद में उन्होंने अपने एडवोकेट के माध्यम से नोटिस भिजवाकर कोर्ट में केस लगवा दिया। यहाँ तक तो सब ठीक था, लेकिन दोस्तों उसके बाद जब कोर्ट में केस गया और जो विरोधी पार्टी के अधिवक्ता थे उन्होंने उस व्यक्ति से पूछा, कोर्ट में ये कहा कि ये जो चेक है हमारा मिस हो गया था और जिसकी मिसिंग कंप्लेंट हमारे पास ये है, हमने जो है इस चेक को जारी नहीं किया है और साथ में ये हैंडराइटिंग भी हमारी नहीं है। अब दोस्तों जब एक्सपर्ट के पास उस चेक को ले जाया गया, हैंडराइटिंग एक्सपर्ट ने कहा कि हाँ ये जो है हैंडराइटिंग इस व्यक्ति की नहीं है और इसी पॉइंट पर जो है लोग चेक के मामलों को हार जाते हैं। तो आज जो है हम आपको यही बताना चाहते हैं कि जब भी आप चेक लें तो अपनी ही हैंडराइटिंग में उसको ना भरें, जिस व्यक्ति ने चेक दिया है उसकी हैंडराइटिंग में उसको फिल करवाएं, उसी की हैंडराइटिंग सिग्नेचर करवाएं और उसी की हैंडराइटिंग में उसको अकाउंट पे करवाएं। तो दोस्तों आपको जानकारी समझ आ गई होगी। अगर कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।